ये वही मैगी मसाला है जो हमारा मैगी के साथ में आता है। मैगी मसाला डालने से इसमें एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, जिसको बच्चे बहुत ही इंजॉय करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी वेज पनीर बॉल्स। जैसा कि नाम से ही पता लगता है, इसे हम paneer से बनाएँगे और वेजिटेबल भी मिलाएँगे ताकि ये हेल्दी बन सके। जब आप इसे बनाएँगे तो ये बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब शुरू करते हैं क्रिस्पी वेज पनीर बॉल्स बनाना। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे, उसमें paneer को कद्दूकस करेंगे। ये मैंने 100 ग्राम paneer लिया है। ये paneer को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी गाजर। ये मैंने एक गाजर ली है और इसको बारीक कद्दूकस कर लिया है। इसको हम इसमें मिलाएँगे। इसके साथ हम डालेंगे पत्ता गोभी। आधा कप पत्ता गोभी है, इसको बिल्कुल मैंने बारीक कट कर लिया है। साथ में डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और ये 8 से 10 बारीक कटे हुए काजू। अब मैं इसमें डालूँगी अपने रेगुलर मसाले, स्वादानुसार नमक, लाल मिर्ची हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून। नमक, मिर्ची और गरम मसाले को आप टेस्ट के अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं। अब हम टेस्ट को और बढ़ाने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मच मैगी मसाला। ये वही मैगी मसाला है जो हमारा मैगी के साथ में आता है। अब मैं इसको हाथों से मिक्स कर रही हूँ। मैगी मसाला डालने से इसमें एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जिसको बच्चे बहुत ही इंजॉय करते हैं। बाकी ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसकी बॉल्स बनाएँगे। इस तरह से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथों से दबा दबा के एक बॉल बनाएँगे। ये देखिए, पहले हम इस तरह से सारी बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम आगे का प्रोसीजर करेंगे। ये सभी बॉल्स को बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। अब मैंने लिया है 3 टीस्पून मैदा। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक गाढ़ा पेस्ट तैयार करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें मिलाना है। अगर हम पानी एक साथ मिला देते हैं तो इसमें लम्स आ जाते हैं।
ये पेस्ट बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, इस तरह का गाढ़ा पेस्ट हमें चाहिए होगा। अब आगे का प्रोसेस करने से पहले हम कढ़ाई में तेल गरम करने रख देते हैं। तेल गरम करने मैंने रख दिया है। जब तक तेल गरम होता है, हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। ये जो बॉल्स हमने बनाए थे, इसको हम मैदे के पेस्ट में अच्छे से डिप करेंगे। ये देखिए, चारों तरफ से अच्छे से डिप हो गया है। अब ये मैंने ब्रेड क्रम लिया है। एक ब्रेड को मैंने मिक्सी में चला के इसका क्रम बनाया है। अब इसको चारों तरफ से अच्छे से ब्रेड क्रम से कोट करेंगे। ये देखिए, चारों तरफ से अच्छे से कोट हो गया है। इसको हम रख लेंगे। इसी तरह से पहले हम सारे बना के तैयार कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, ये जो हम इसको ब्रेड में क्रम्स में डालते हैं, तब इसको इस तरह से हाथों से दबा लें, इससे ब्रेड अच्छे से इसके ऊपर कोट हो जाएगा। ये सभी अच्छे से कोट हो गए हैं। देखिए, इस तरह से अच्छे से हमें इसे कोट करना है। कढ़ाई में तेल हमने पहले से रख दिया था, तेल गरम हो गया है। तो चलिए अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ और इसको डीप फ्राई करते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम बॉल्स को एक एक करके इसमें डालेंगे। एक साथ हमें सारी नहीं डालनी है। कढ़ाई में एक बार में जितनी आएगी उतनी ही हम डालेंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पे तलना है। अभी हम इनको टच नहीं करेंगे, ये तल के थोड़ा सा ऊपर आ जाएंगे, उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, नीचे से थोड़े थोड़े गोल्डन हो गए हैं। अब हम इनको टर्न कर लेते हैं ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन हो जाए। ये सभी तरफ से अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी सारे भी मैं तल के तैयार कर लूंगी। ये सारे वेज पनीर बॉल बनके तैयार हो गए हैं। ये देखिए, इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये क्रिस्पी भी बहुत बने हैं। जब भी आपका कुछ टेस्टी खाने का मन हो तो आप इसे जरूर बनाएं। आपको और आपके घर में सबको ये बहुत पसंद आएगी। इसे आप सॉस, चटनी या चाय के साथ खाइए, ये आपको बहुत ही मजेदार लगेगी। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। तो चलिए अब मिलते हैं एक नई वीडियो में ऐसी ही एक मजेदार रेसिपी के साथ। Thank you.